हेलो दोस्तो क्या आपने कभी रात में आस्मान को देखा है और सोचा है कि हमारे समत से परे रहने वाले ये राज क्या है अगर हाँ तो आप अकेले नहीं हैं आज हम एक ऐसे ब्रह्मान के रहस्य की खोज में निकलने वाले हैं जो एक बहुत ही फैसिनेटिंग मिस्ट्री से खिरा है दोस्तो आज हम डाक मैटर के उस रहस्य को सुलजाने के लिए एक कोस्मिक यात्रा पर निकल रहे हैं लेकिन इस रुमान्चक यात्रा पर जाने से पहले सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूले और नोटिफिकेशन बेल को भी आन कर ले ताकि आप तक हमारी हर व रहते हैं सूरत से लेकर दूर की गैलक्सी तक वो सब मिलके ब्रह्मान के टोटल मास्क एक छोटा सा फ्रैक्शन बनाते हैं और बाकी के हिस्से में क्या है वेल वो है डाक मैटर तो डाक मैटर क्या है यह एक इन्विजिबल कॉस्मिक ग्लू है जो गैलक्सी को एक साथ रख इसे छू नहीं सकते और सीधे तोर पर इसको डिटेक्ट भी नहीं कर सकते ये हमारे ब्रह्मान में सबसे इंट्रेस्टिंग कॉस्मिक अबजेक्ट है वैज्ञानिकों ने ये सावित करने के लिए कुछ प्रभावित सबूत इकठा किये हैं जो बताते हैं कि डार्ग मैटर हम हमारे ब्रह्मान में मौझूद है चलिए उस कॉस्मिक रहस्य को देखते हैं जिसने हमें इस अद्भुत पोज तक पहुचाने में मदद की तो एक इंपॉर्टेंट सबू दिया है कि गैलक्सी किस तरह से गूंटी है वो अपनी दिखने वाली मैटर की तुला में बहुत त यह एक ऐसी प्रक्रिया है जहां एक न दिखने वाली मास की ग्राविटी दूर की चीजों से आर एई लाइट को डिस्टॉर्ट करती है इसे ऐसे समझ सकते हैं कि आकाश में एक इन्विजिबल लेंस है जो ब्रह्मान के रहस्य को मैगनिफाई करता है तो अब जब हम जानत कॉस्मिक मिस्ट्री को ढूनने के लिए कुछ आकर्शक यात्राएं की हैं उन्होंने अल्टरा सेंसिटिव डिटेक्टर्स बनाए हैं जमीन के अंदर जो डाक मैटर पार्टिकल्स के रेर इंट्रेक्शन को पकड़ सकते हैं एक कॉस्मिक गोस्बस्टर्स की तरह हैं जो इ इसका पता लगाना बेयद मुश्किल हो जाता है यह डिटेक्टर्स पेशलाइस्ट इंस्ट्रुमेंट्स की तरह है जो इंडिरेक्ट्ली इसके ग्राविटेशनल इफेक्ट्स या रेर फिजिकल इंट्रेक्शन के माध्यम से दाक मैटर को देख सकते हैं दूसरे पार्टि मदद मिलती है और डाक मैटर इंट्रेक्शन को कैप्चर करने की संभावना बढ़ जाती है दूसरे वेग्यानिक मैसिव पार्टिकल एक्सलेरेटर्स में हमारे अरली युनिवर्स की स्थिती को रीक्रियेट करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें ये उमीद है कि डाक मैटर पार्टिकल्स वो प्रोड्यूस कर पाएंगे ये लाब में एक मिनियेचर बिग बैंक बनाने की कोशिश करने जैसा हैं डाक मैटर की खोज ब्रहमान को समझने में एक क्रांती ला सकती है ये सिर्फ एक मिस्टीरियस कॉस्मिक अबजेक्ट को डूनने के बारे में नह हो सकता है या ऐसा भी हो सकता है कि ये एक दूसरे डायमेंशन का दर्वाजा खोल दे या हो सकता है ये ग्राविटी के ट्रू नेचर को रिवील कर दे ये पॉसिविलिटी माइंड बॉगलिंग हो सकती है चलिए अब हम इस कॉस्मिक जर्नी को एंड करते हैं और याद रख हैं कि ब्रह्मान रहस्यों से भरा हुआ है जो कुले के लिए तैयार है डाक मैटर हमारे विशाल ब्रह्मान का सिर्फ एक छोटा सा टुपड़ा है तो अगर आप कभी भी रात में आस्मान को देख रहे हैं और ब्रह्मान के रहस्यों के बारे में सोच रहे हैं तो याद तो लाइक बटन को दबाना ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें तो अगली बार तक आस्मान को देखते रहिए क्योंकि ब्रह्मान के पास हमारी कल्पना से भी अधिक वंडर्स है धन्यवाद